सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है devendra और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से वर्चुअल डिवाइस को इंस्टॉल कर सकते हो आपके सिस्टम के ऊपर। अगर आपको फ्री में ब्राउजर एप्लीकेशन की AI, टीवी एप्लीकेशन की AI चाहिए होगी, उसके साथ साथ e commerce application, job application, earning application, इसकी AI चाहिए होगी तो आपको ओ वाली AI मिलेगी AiaStore ऐप के ऊपर। AiaStore की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। So without any do let's start today's video. So दोस्तों, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी पहले स्टेप रहनी है, आपको android स्टूडियो को इंस्टॉल कर लेना है आपके सिस्टम के ऊपर। सो android स्टूडियो को कैसे इंस्टॉल करना है इसके बारे में आपको बहुत सारे वीडियो ट्यूटोरियल यूट्यूब के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे, तो आपको वो देख के android स्टूडियो को इंस्टॉल कर लेना है आपके सिस्टम के ऊपर। जब आप इंस्टॉल कर लेते हो android स्टूडियो को आपके सिस्टम के ऊपर, तो आपने क्या करना है, आपको उसको ओपन करना है। सो ओपन करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास android स्टूडियो का फ्लेमिंगो वर्जन है। ओके, आपके पास कौन सा भी हो सके, उसका कुछ इश्यू नहीं है। फिर बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मोर एक्शन का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहेगा। आपको क्या करना है, वहां पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे वर्चुअल डिवाइस मैनेजर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। सो आपको वहां पे क्लिक करना है और वहां पे क्लिक करने के बाद आपके सामने डिवाइस मैनेजर ओपन होगा। सो अभी मैंने यहाँ पे चार डिवाइस क्रिएट कर लिए, बट अभी मैं बताता हूँ आपको आप किस प्रकार से डिवाइस क्रिएट कर सकते हो। सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट डिवाइस के ऊपर। जब आप क्रिएट डिवाइस के ऊपर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे कुछ यहाँ पे हार्डवेयर सिलेक्ट करना पड़ेगा। सो यहाँ पे बहुत सारे फोन है जो पिक्सल की तरफ से आपको देखने के लिए मिलेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो हायर वाला, जो लेटेस्ट वाला वर्जन उसके साथ जाइए और उसके साथ साथ और एक चीज देखो कि उसके सामने प्ले स्टोर का लोगो है कि नहीं। सो प्ले स्टोर का लोगो होने का मतलब क्या, उस mobile के अंदर, उस हार्डवेयर के अंदर इनबिल्ट प्ले स्टोर इंस्टॉल मिलेगा। सो फोन के साथ साथ अगर आपको टैबलेट को वर्चुअली लोड करना है तो आप यहाँ पे टैबलेट भी कर सकते हो, टीवी भी कर सकते हो और डेस्कटॉप भी कर सकते हो। तो मैंने अभी फ़ोन के साथ जाना है तो इसलिए मैंने क्या किया, पिक्सल 4 को सिलेक्ट करके यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक किया है। फिर बाद में आपको यहाँ पे फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके एवीडी का नेम देना है। सो मेरा एवीडी का नेम मैं यहाँ पे दूंगा devendra कोली करके। फिर बाद में यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा startup orientation. So startup orientation मतलब क्या, मतलब मैंने क्या रखना है, जब भी यहाँ पे डिवाइस ओपन होगा तब वो पोर्ट्रेट मोड पे होना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पोर्ट्रेट पे सिलेक्ट किया और फिर बाद में मैं यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करूंगा। सो फिनिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा वर्चुअल डिवाइस क्रिएट होगा और वो डिस्प्ले होना चालू होगा डिवाइस मैनेजर के अंदर। सो अभी ये टाइम लेगा। सो अभी आप देख सकते हो devendra कोली नामक यहाँ पे प्ले एक वर्चुअल डिवाइस बना हुआ है। सिलेक्ट करना है जो आपने बनाया हुआ डिवाइस है। सो फिर बाद में आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे, प्ले वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका एवीडी यहाँ पे ओपन होगा, मतलब वर्चुअल डिवाइस यहाँ पे ओपन होगा। इस प्रकार से आप वर्चुअल डिवाइस को इंस्टॉल कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन आइकॉन को भी टर्न ऑन कीजिए। ओके, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, keep coding.